हेलो अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज मैं फिर हाज़िर हूँ आप लोगों के लिए नई रेसिपी लेकर। आज हम बनाने जा रहे हैं methi mathri। इसको बनाने के लिए हमें कोई बहाने की ज़रूरत नहीं है, बच्चों से लेकर बड़ों की फेवरेट methi mathri। जब आपका दिल करे तब खाइए, सुबह के नाश्ते के साथ, शाम की चाय के साथ, हर समय ये अच्छी लगती है खाने में। बहुत ही सिंपल और इजी सी रेसिपी है। आप लोग भी ट्राई करिएगा मेरे तरीके से और बताइएगा मुझे आप लोगों को मेरे तरीके से बनाई हुई mathri कैसी लगी। और इसको बनाने के लिए हमें क्या इंग्रेडिएंट्स लगेंगे, चलिए देख लेते हैं। मैदा, ये ढाई सौ ग्राम मैदा है। मेथी, हरा मेथी, आप चाहो तो कसूरी मेथी भी ले सकते हो या स्किप कर सकते हो। ऑयल, आधा कप ऑयल है ये। अजवाइन एक चम्मच, नमक स्वाद अनुसार। ये घी और अरारोट है, एक चम्मच घी है, एक चम्मच अरारोट है। एक परात में मैंने मैदा निकाल लिया है। अब इसमें मैं मेथी ऐड करूँगी, अजवाइन, नमक और तेल डालूँगी मोयन के लिए और इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। mathri का मोयन कैसे पता करें? आटे की हम मुट्ठी बनाकर देखेंगे, अगर मुट्ठी बन रही है तो हमारा मोयन परफेक्ट है, नहीं तो हम इसमें और ऑयल ऐड करेंगे। ये देखिए मुट्ठी बन रही है, इसका मतलब मेरा मोयन परफेक्ट है। अब मैं इसमें धीरे धीरे पानी ऐड करूँगी और इसका आटा गूंद लूँगी सॉफ्ट सा। जैसे पूरी के आटे का डो रखते हैं वैसा ही डो रखना है। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते जाना है और इसको गूंदते जाना है। ज़्यादा सॉफ्ट नहीं रखना है, ज़्यादा मुलायम भी नहीं रखना है, पूरी जैसा ही डो बनाना है हमें। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे। देखिए मेरा डो तैयार हो चुका है, सॉफ्ट सा डो। मैं इसको ढक कर दस से पंद्रह मिनट के लिए रख दूँगी। उसके बाद मैं इसकी रोटियां बनाऊंगी। पंद्रह मिनट हो चुके हैं। अब मैं एक एक करके रोटी बेल लूँगी।
ऐसे ही मुझे रोटी बेल लेनी है, चार से पाँच रोटियाँ बेल लेनी है। उसके बाद हम आगे का प्रोसेस करेंगे। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो। अगर आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। रोटी बेल ली है मैंने ऐसे ही मैदे की, इतनी पतली रखनी है। मैं चार से पाँच रोटियाँ और बेल लूँगी। अरारोट और घी को मिक्स कर लेंगे हम अच्छे तरीके से। ऐसे अगर आपको घी कम लगे तो और ऐड कर लीजिए। बैटर को हम रोटी पे अच्छे से लगा देंगे। इसको फिर हम रोटी से कवर करेंगे। ऐसे ही सेम प्रोसेस हम चार पांच रोटियों के साथ करेंगे। एक के ऊपर एक रोटी को कवर करते जाएंगे। ये देखिए इस तरीके से रोटी को कवर करना है। फिर इसके ऊपर हम दूसरा बैटर लगाएंगे अरारोट और घी का, और अच्छे से रोटी को कवर कर देंगे। चार से पाँच रोटी के साथ ऐसे ही हम सेम प्रोसेस करेंगे। उसके बाद हम आगे का प्रोसेस करेंगे। अगर रोटी आगे पीछे से छोटी या बड़ी लग रही है तो हम उसको बराबर कर देंगे। सारी रोटियां एक साथ बराबर रखनी है। मैदे की रोटी है, ये एक साइज़ हो जाती है खींचने से। ये देखिए मैंने पांच रोटियों के साथ ऐसा ही प्रोसेस किया था। अब मैं इसको फोल्ड करूँगी अच्छे से दबा दबा कर, लोई बना लूँगी इसकी। इसको अच्छे से दबा दबा कर फोल्ड करना है हमें। फोल्ड कर लिया है मैंने। अब अब दोनों हाथों से इसको बेल लूँगी मैं अच्छे से दबा दबा कर। थोड़ा बड़ा साइज़ हो जाएगा इसका इस तरीके से। अब मैं चाकू से कट करूँगी इन्हें ऐसे एक एक करके सब कट कर लूँगी मैं। ऐसे ही सब कट कर लेना है। फिर हाथों की सहायता से इसे गोल कर देना है और थोड़ा सा इसको चकले पर बेलन से बेल लेना है। थोड़ा सा, बस ज़्यादा नहीं, बस ऐसे ही इतना इसको बेल लेना है। इसके बाद हम ऐसे ही सारी कर लेंगे। उसके बाद हम सबको फ्राई करेंगे।
हमने सबको बेल लिया है। कढ़ाई में तेल गरम कर लिया था मैंने, उसको थोड़ा ठंडा कर लिया है। तेज़ गरम तेल में नहीं डालना है, वरना अंदर से mathri कच्ची रह जाएंगी। मीडियम आंच पर सेकना है, मीडियम ही फ्लेम रखनी है हमें। और सेम आंच पर हमें इन्हें अच्छे से फ्राई कर लेना है, सेक लेना है लाइट ब्राउन होने तक। सारी मठरियाँ फ्राई हो चुकी हैं ऐसे ही मेरी। देखिए गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है। एक एक कर मैं सारी फ्राई कर ली है मैंने। फाइनल लुक दिखाती हूँ आपको। ये देखिए कितनी क्रिस्पी और यम्मी लग रही है ना। आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आई है तो लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं फिर नई रेसिपी लेकर आपके सामने हाजिर होंगी। खुदा हाफिज़।